नमस्कार, मैं हूं आचार्य विक्रमादित्य। ज्योतिष एक चमत्कारी विज्ञान है और अपनी कालगणना के अनुसार से आपके भविष्य में दृष्टिपात करने का अद्भुत यदि किसी विज्ञान में योग्यता है तो वो इस ज्योतिष विज्ञान के अंतर्गत ही है। और अनादिकाल से ऋषि मुनियों ने ऐसे सिद्धांत विकसित किए कि जो आज भी चमत्कार उपस्थित करते हैं। तो काल गोचर गणना के अनुसार से आपके लिए आने वाला समय कैसा है वो जान लीजिए। हमने बहुत सारे वीडियो समय समय पर उपस्थित करे हैं आपके समक्ष। आज हम उपस्थित हैं आपके समक्ष पंद्रह जनवरी से लेकर इकतीस जनवरी के बीच में वृश्चिक राशि वालों के लिए समय कैसा रहेगा। देखिए, वृश्चिक राशि वालों, ग्रहों की गणना साफ साफ दिखाती है कि विशेष तौर पे आपके मुख्य ग्रह जो हैं मंगल प्रधान है ना आप, तो मंगल अभी परिवर्तन की तरफ आए हैं, बहुत दिनों से वक्री चल रहे थे और जिस राशि में चल रहे हैं बहुत लंबे समय से उठापटक योग बना रहे थे, कभी आगे कभी पीछे, तो अब मार्गी हो गए हैं। अच्छी बात है मार्गी हो गए हैं, लेकिन आपके लिए थोड़ी समस्या है, थोड़े झगड़े आप ना चाहते हुए भी उसमें फंसने के योग बनाने वाले हैं आपके लिए, तो बड़े सावधान होकर रहिएगा। लोग चलते चलते लोग आपसे बेकार भिड़ सकते हैं, गाड़ी चलाते वक्त थोड़ी सावधानी रखें, तमाम कार्य करते वक्त थोड़ा सा अपने आप को, मैं तो कहूँगा थोड़ा सा कछुए की तरह इस पंद्रह दिनों में आपको थोड़ा रिजर्व होते हुए काम करने का प्रयास करना चाहिए। बेकार के झगड़ों से आप बचने का प्रयास करें। विजय आपकी होगी निश्चित ही, हम जाते हैं, मैं ये नहीं कह रहा विजय निश्चित है तो कहीं आप जबरदस्ती जाके भिड़ जाएं जीतना, कई जगह जीतने की आवश्यकता नहीं होती भैया, कई बार लड़ने से कुछ लाभ होता नहीं और लड़ने से लाभ मिलता क्या है। कोशिश करें, हम आपको सुझाव ये दे रहे हैं, झगड़ों से बचने का आपको प्रयास करना चाहिए। ये समय जो है बेकार के जो झगड़े हैं, मनमुटाव हैं, थोड़े ज़्यादा बढ़ सकते हैं, क्योंकि इस पक्ष में कई परिवर्तन होने के योग बन रहे हैं। इस पक्ष में जो विशेष तौर पर हम पंद्रह दिनों की बात करें, पक्ष की तो नहीं, क्योंकि हम अंग्रेजी कैलेंडर के अनुसार से हम बात कर रहे हैं, तो पंद्रह जनवरी से लेकर इकतीस जनवरी के बीच में ग्रहों का परिवर्तन आप समझने का प्रयास करें। देखिए, मंगल अभी अभी परिवर्तित होकर चुके हैं, यानी वक्री से मार्गी हुए हैं। सूर्य अभी एक दिन पहले परिवर्तन का उन्होंने योग बनाया है, और साथ साथ और अभी जो है बुध भी मार्गी होने जा रहे हैं और शुक्र भी rashi parivartan कर रहे हैं। शनि तो वैसे ही सत्रह तारीख के आसपास बड़ा महत्वपूर्ण परिवर्तन होने जा रहा है। तो ये परिवर्तन जो विशेष तौर पर है ये आपके लिए कई महत्वपूर्ण योग बनाने वाला है। शनि का जो परिवर्तन है वो वो निश्चित तौर पे आपके लिए बहुत अच्छा है। बड़ा लंबे समय से जो आपके लिए समय था, आपको ऐसा समय मुझे दिखाई देता है कि कालगणना के अनुसार से बड़ा आपके लिए ये रहेगा कि बहुत सारे कार्य मन में तो चलते रहे, योजनाएं बनती रही, लेकिन क्रियान्वयन उन पर नहीं हो पाया। अगर क्रियान्वयन हो जाता तो बहुत बढ़िया लाभ आप खुद समझते हैं हो सकता था, लेकिन अब समय आ गया है पूरी तरह से उन पर कार्य करने का।
जो ग्रह आपको रोक रहा था समय, ये पंद्रह दिनों का समय जो है वो आपको मोटिवेट करेगा अब आपको कि कार्य करो, तुरंत करो और तुरंत कार्य हो भी जाएंगे। बिल्कुल ग्रहों का योग बन रहा है, लेकिन ध्यान रखिएगा कहीं झगड़े ना हो जाए, उनसे बचते हुए काम करने का आपको प्रयास करना है। उपाय कीजिए उसके लिए। उसका सबसे सुंदर उपाय जो है, हनुमान जी के मंदिर में जाकर चोला चढ़ाएं, हनुमान जी के मंदिर में जाकर चूरमे का भोग लगाएं। ये दो उपाय हमने आपको बता दिए। इससे बढ़िया श्रेष्ठ उपाय आपकी राशि के अनुसार से सीधा साधा उपाय। लोग उपायों के चक्कर में जाके फंस जाते हैं, पता नहीं कितने लाखों रुपए खर्च कर देते हैं। ये छोटा सा उपाय हमने आपके समक्ष कर दिया है। इन पंद्रह दिनों में या एक दो बार भी आप ये उपाय कर लेंगे, हनुमान चालीसा का नित्य प्रति पाठ भी कर लीजिए। देखिए बहुत आपके लिए समय अच्छा भी है और थोड़ा सा जिन क्षेत्रों में कष्ट के योग बना रहा है वो भी हमने आपको समझाने का प्रयास किया। विचारों में बहुत अच्छे पॉजिटिव चेंजेस आएंगे और आपकी वाणी में बहुत अच्छे से लाभ मिल सकते हैं आपको। तो लेकिन बड़ी सोच समझ कर काम करने का आपको प्रयास करना है। आपकी सत्यवादिता, आपकी कर्मठता, कहीं आपके सच्चरित्र जो है वो कहीं आपको बेकार लोग मिसयूटिलाइज ना करने का प्रयास करें, उनसे बचते हुए काम करने का आपको प्रयास करना है। तो ये पंद्रह दिन का समय आपका इसी प्रकार से है। लेकिन जो शनि का परिवर्तन बहुत महत्वपूर्ण है, लेकिन एक विडंबना भी उस साथ लेके आ रहा है कि शनि परिवर्तित हो जाएंगे सत्रह तारीख के आसपास में, सत्रह जनवरी के, लेकिन तीस तारीख को जाकर फिर वो एक महीने के लिए अस्त होने जा रहे हैं। तो जो विंडो खुलने वाली है पंद्रह दिनों में, में से कुछ दिनों के लिए, फिर वो बंद हो जाएगी। तो आप जिस गति से इन दिनों में काम करेंगे उस गति को आने वाले समय में मेंटेन कीजिएगा। हम अगले महीने फिर आपके साथ जुड़ जाएंगे पंद्रह दिन बाद कि वो आपके लिए कैसा रहेगा वो समय आपको बताएंगे उस समय। लेकिन इस समय के लिए हमने आपको उपाय भी बताए, ये सारे कार्य बताए। इस सब संबंध में आप जानकर समझकर आप अपने जीवन को चलाने का प्रयास कीजिए। आप बहुत बढ़िया तरीके से इस समय को यूटिलाइज कर सकते हैं, साफ साफ तौर पर दिखाई दे रहा है और बहुत अच्छे से भाग्य तो आपको अवश्य लाभ देने के योग बनाएगा, क्योंकि भाग्य पूरी तरह से ऐसे समय में आपको सपोर्ट कर रहा है। बस आपको बुद्धिमानी के साथ काम करने की जरूरत है और हम आपके साथ हैं ही, और आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं यज्ञ में। विशेष तौर पर रविवार को हमारे आश्रम पर नित्य प्रति विशेष तौर पर जो होने वाला यज्ञ है उसमें रविवार में विशेष तौर पर आप उसमें भाग ले सकते हैं। रविवार को सुबह आठ बजे से लेकर दस बजे तक एक विशेष कार्यक्रम रहता है विवेकानंद योग आश्रम दिल्ली में। हमारे सदगुरु आचार्य श्री केशवदेव जी की महाराज के के द्वारा आरंभ किया गया वो शुभ कार्य है जो हमारे आश्रम में आज भी, देखिए भारतीय संस्कृति यज्ञ प्रधान संस्कृति है। जन्म से लेकर मृत्यु पर्यंत तक हमारी संस्कृति में यज्ञ यज्ञ लिखे और आज यज्ञ शून्य होता चला जा रहा है भारत समाज। विरले कुछ यज्ञ कहीं कहीं होते हैं, लेकिन आप दिल्ली में आज भी हमारे आश्रम पे आकर उस यज्ञ में भाग ले सकते हैं। हमने सुंदर व्यवस्था आश्रम की तरफ से माध्यम से की है, तो जितने भी लोग आते हैं उस यज्ञ में भाग लेकर अपने भाग्य को जगाने का प्रयास करें।
यज्ञ से समृद्धि, यज्ञ से वृष्टि और इस यज्ञ से अनेक प्रकार के लाभ जो होते वो हमने स्वयं देखा है। तो कोशिश करें उस रविवार वाले यज्ञ में आप स्वयं भाग लें। यदि आपके मन में कोई प्रश्न चल रहा है तो आप हमारे इस वीडियो पे जाकर अपने जो फ़ोन नंबर्स हैं उन पे अपने मैसेज को भेज सकते हैं। हम व्यवस्था करेंगे कि आपके प्रश्नों का समाधान, आपकी समस्याओं का समाधान करने के लिए कुछ व्यवस्था बनाएं। कमेंट बॉक्स में जाकर अपने विचारों को लिख सकते हैं और अपने प्रश्नों को लिख सकते हैं। निदान अवश्य आश्रम की तरफ से देने का प्रयास किया जाएगा। धन्यवाद।